बीहपुर झंडापुर थाना कांड का के केस में आज जो है सजा के बिंदु पर रखा गया था। जो घटना घटी थी पच्चीस ग्यारह सत्रह को, जिसमें तीन आदमी की हत्या हुई थी और एक नाबालिग बच्ची के साथ गैंगरेप किया गया था। और गैंगरेप के बाद उसको मारने के उद्देश्य से मार दिया गया था। मृत समझ छोड़ के मृत समझकर उसको छोड़ दिया गया था। बाद में उसका पटना वगैरह में इलाज हुआ, वो बच गई। वो पटना से इलाज के दौरान आई, फिर उनका बयान हुआ, उसमें सबको पहचानी, कोर्ट में भी अपना बयान दी और उसके बाद ये दोषी पाए गए थे। आज उसे आजीवन कारावास, चार अभियुक्त इसमें हैं, बाले राय उर्फ बालेश्वर और एक है कन्हाई झा, एक है आपको मोहन सिंह, एक है मोहम्मद महबूब। चार अभियुक्त आज जो है सभी को आजीवन कारावास, सभी सेक्शन में अलग अलग उनको सजा दी गई है। और इसमें पीड़िता जो है वो अपने अभी सुरक्षा में वो अपना रह रही है।
सर कोई पेनल्टी भी लगा है?
पेनाल्टी तो मतलब कि उसको अर्थदंड के रूप में दिया गया है।
कित, कितना सर?
तो अर्थदंड के रूप में मतलब कि जो नियमतः है कानून के अनुसार उनको अर्थदंड भी लगा गया है, फाइन भी किया गया है। इसमें चार गंभीर धाराएं थी। एक तीन सौ सात I P C, तीन सौ छिहत्तर डी गैंगरेप का था, तीन सौ दो I P C, ये सब धाराएं और S C S T act और फोर पॉक्सो एक्ट का मामला था।
Thank you.